रगट कमपनी ने दो शांदार इलेक्टिक स्कूटर को इंडिया के अंदर लॉंच कर दिया है और यह स्कूटर कमपनी ने इतना मजबूत बनाया है कि इसके चेसिस पर कमपनी 7 साल की गारेंटी प्रोवाइट करवा रहे है यदि आप भी एक मजबूत इलेक्टिक स्कुटर खरीदना चाते हो तो यह वीडियो आप कम्प्लिट जरूर देख लीजिएगा आज की इस वीडियो में जानेंगे इस स्कुटर की क्या किमत रहेगी, क्या टोप स्पिट रहेगी, चार्जिंग होने में इसे कितना टाइम लगेगा, बेटरे टाइब कौन सा देखने के लिए मिलेगा, एक बार फूल चार्ज एकरकर इस स्कुटर को आप कितना किलमोटर त एक का नामे रगट जीवन, दूसरे का नामे रगट जीवन प्लस, और यह स्कुटर मेड इन इंडिया का प्रोड़क्ट है, डिजाइन वाइस शुरू करें तो इसका डिजाइन कापी हेवी बनाए गया है, इसके फ्रेंट अवर रियर में आपको डिस्क ब्रेक देखने के लिए मिल जाएगे, जो इस स्कुटर की खुबसूर्ती को और भी ज्यादा बड़ावा देते है, और इस स्कुटर में आपको डिजिटर मेटर देखने के लिए भी मिल जाएगा, बेटरी परफरमेंस के बारें बात की जाए, तो जीवन स्कुटर के अंदर आपको सिंगल बेटरी देखने के लिए मिलेगी, महीं पर बात की जाए, सेकेंड मोडल की, जीवन प्लस की, तो इसमें आपको डबल बेटरी देखने के लिए मिल जाएगी, और यह जो बेटरी आए है, यह लिथियम आयन बेटरी रहेगी, और इन बेटरी की वारंटी भी आपको तिन-त 3 साल की देखने के लिए मिल जाएगी तो भईया 3 साल के अंदर अपने तो सारे पेसे वसुल हो जाएगे मोटर और पावर की बात की जाए 3 किलो वाट हावर का इलेक्टिक मोटर का प्रियोग इसके अंदर प्रियोग किया गया है जिसे पूरी तरीके से वाटर फूरूप भी बनाए गया है चार्जिंग टाइम के बारे बात की जाए तो दोनों ही स्कूर्टर को आप फास्ट चार्जर की मदद से चार्जिंग कर पाएंगे G1 को फूल चार्ज होने में 3 गंटे का समय लगता है मही पर बात की जाए G1 प्लस की तो इसे फूल चार्ज होने में 6 गंटे का समय लगता है टोप स्पिट की बात की जाए तो दोनों स्कूटर की टोप स्पिट सेम रखी गई है यानि की 75 किलोमेटर परती गंटे के हिसाब से अब जानते हैं रेंज के बारे में G1 एक बार फूल चार्ज होकर 80 किलोमेटर तक चलाई जा सकती है मही पर बात की जाए G1 प्लस की तो यह एक बार फूल चार्ज होकर 160 किलोमेटर तक नो निश्टोप चलाई जा सकती है तो यह थी सांदा इलक्टिक स्कूटर अब जानते हैं इसकी क्या कीमत रहेगी और यह आपको कहाँ पर मिलेगी कीमत की बात की जाए तो G1 की कीमत 54,000 रुपई के लगबग रखी गई है महीं पर बात की जाए G1 प्लस की इसकी कीमत रखी गई है 1,4,000 रुपई के लगबग यह इसकूटर इंडिया के अंदर लॉंच कर दी गई है हर एरिया में इसे पहुँचने में कुछ समय लग सकता है रगेट की यह दोशांदर इसकूटर आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में अपनी माथफोन राए लिख सकते हो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जाच आते है जैहिन जै बारत